अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपके साथ Ashir Rehman। हम लोगों ने एक किताब शुरू की है जिसका नाम है आस, जिसकी मुसन्निफ़ हैं Asma Tariq साहिबा। तो हमारा गुज़िश्ता चैप्टर था उस्ताद का कोई नेमुल बदल नहीं। तो चलिए अपना आज का चैप्टर स्टार्ट करते हैं जिसका उन्वान है हाँ तुम उड़ सकते हो। जैसे पंछी को कैद करके लोग समझते हैं कि वो अब कभी नहीं उड़ सकता और उसे पिंजरे ने अपना असीर बना लिया है और वो उड़ना भूल गया है, मगर वो भूल जाता है कि पंछी की फितरत में ही उड़ना तो है। उसे जितना मर्जी कैद कर लिया जाए, उसे तो इंतज़ार रहता है कि कब मौका मिले और वो उड़ जाए, कब पिंजरे का दरवाज़ा खुला मिले और वो उड़ जाए। वो मरते दम तक इस मौका की ताक में लगा रहता है और वो कभी उड़ने की आरज़ू नहीं छोड़ सकता, क्योंकि यही उसकी फितरत है और यही मनसब। अगर वो उड़ने की आरज़ू छोड़ दे तो वो पंछी नहीं हो सकता। अगर उसे मरने से कबल एक सांस के लिए भी उड़ने का मौका मिला तो वो उड़ जाएगा। और हाँ, वो तो अपनी उड़ान के लिए मौत को भी फूलों का हार समझ कर कबूल करता है। ऐसी ही हालत इस इंसान की है जो कुछ करने के लिए बेताब हो मगर उसे मौका ना मिले। ऐसी ही हालत उस इंसान की है जो कुछ करने के लिए बेताब हो मगर उसे मौका ना मिल रहा हो कि वो अपने जौहर दिखा सके, मगर वो उन्हें दिखाने के लिए बेताब हो। वो हवाओं में उड़ने के ख्वाब देखता हो मगर उसके पाँव माशरती ज़ंजीरों में बंधे हुए हों और वो उन्हें तोड़ने की भरपूर कोशिश करता हो और अपनी मंजिल को हासिल करने की खातिर बेचैन रहता हो। लोग माशराती हसार समझते हैं कि वो इस पर गलबा पाकर उसे कैदी बना लेंगे और वो बना भी लेते हैं, मगर वो भूल जाते हैं कि इसकी फितरत में उड़ना है और वो इसकी फितरत पर कभी गलबा नहीं पा सकते। दुनिया की तारीख गवाह है, बड़े बड़े लीडरों ने जब बगावत की तहरीक शुरू की, ज़माने को बदलना चाहा तो दुनिया इनकी मुखालफत की, उन्हें हर तरह से तनकीद का निशाना बनाया, हत्ता कि उनके अपनों ने भी उन्हें कैद किया गया, असीर बनाया गया, जेलों में डाला गया, कत्ल किया गया, मगर क्या वो उन्हें दबा पाए? उनकी तहरीक को ख़त्म कर पाए? बिल्कुल नहीं। हत्ता कि लोग उन्हें जितना दबाते थे वो उतना ऊपर उठते थे, क्योंकि वो अपनी फितरत से आगाह थे। वो माशरे को बदलने वाले थे। इंसान के लिए सबसे अहम तो यह है कि वो अपनी फितरत को समझे और उससे आगाही हासिल करे और उसके मुताबिक अपनी मंजिल का इंतखाब करे, क्योंकि वो ज़िंदा होने, खाने पीने और मरने के लिए नहीं है।
बल्कि वो तो आला फितरत पर बनाया गया, जो ज़मानों की कैद से आज़ाद होकर उन्हें बदलने पर कुदरत रखता है। ये उस पर मालिक कायनात का फ़ज़ल है और ऐसे में जब इंसान उस, इस जुस्तजू में सरगर्म अमल रखता है, जो ज़मानों की कैद से आज़ाद होकर उन्हें बदलने पर कुदरत रखता है। ये उस पर मालिक कायनात का फ़ज़ल है और ऐसे में जब इंसान इस जुस्तजू में सरगर्म अमल रखता है तो जहाँ कुदरत उसे बड़े इनामात से नवाजती है, वहीं उसे कड़े इम्तहानात का सामना करना पड़ता है। और यही असल मरहला है। कुछ लोग और ज़्यादातर लोग इस मरहले से डर कर भाग जाते हैं और फिर वो हमेशा हमेशा के लिए अपनी मंजिल से हाथ धो बैठते हैं। अब उनका एक ही काम है, दूसरों को डराना और आगे बढ़ने से रोकना। वो उन्हें खौफ, जिम्मेदारियाँ और ज़माने की जंजीरों में जकड़ने की कोशिश करते हैं, उन्हें इल्ज़ामात से नवाजते हैं और जो जो इनकी कैद से आज़ाद नहीं हो पाते, वो भी इन्हीं की तरह नामुराद रहते हैं। मगर जो साहिब मंजिल इनका डट कर मुकाबला करते हैं और हर इम्तहान देते हैं, हर तनकीद तंज के तीर बर्दाश्त करते हैं, मगर साबित कदम रहते हैं तो उन्हें खुदा वाहिद की मदद हासिल होती है, जो उन्हें मंजिल तक ले जाती है। और फिर ज़मानों, और फिर ज़माना वो मुका के अंदाज़ बदलते हैं और फिर वही लोग जो दीवार थे, उनके पैरोकार बन जाते हैं। ये हमारा आज का चैप्टर हुआ मुकम्मल। हमारी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलिएगा। न्यू वीडियो के साथ कल फिर आपसे मुलाकात होती है। अल्लाह हाफिज़।